अब दोस्तों ये तो रहा पहला तरीका कि आप किस तरीके से डीमार्ट से इनकम कर सकते हो। दूसरा तरीका क्या है दोस्तों? दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूं डी मार्ट business opportunity की। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं। डी मार्ट के साथ जुड़कर आप कैसे Business कर सकते हैं, कैसे आप डी मार्ट से पैसे कमा सकते हैं, ये मैं आपको जरूर बताऊंगा। लेकिन इससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है, डी मार्ट है क्या, ये कब शुरू हुआ, इसके फाउंडर कौन है। दोस्तों ऐसा हो नहीं सकता कि आप इसके फाउंडर को जानते नहीं हो। दोस्तों ये इंडिया के टॉप फाइव रिचेस्ट पर्सन में से एक हैं। इनका नाम है radha kishan damani. दोस्तों radha kishan damani एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत तो स्टॉक ब्रोकिंग से करी, लेकिन जब वो रिटेल फील्ड में आए तब उन्होंने हिंदुस्तान की सारी कंपनियों के पीछे छोड़ दिया। आप सभी लोगों ने बिग बाजार का भी नाम सुना होगा, रिलायंस फ्रेश का भी नाम सुना होगा, ऐसी बहुत सारी कंपनीज को आप जानते होंगे, लेकिन डी मार्ट उन सब में सबसे आगे है। दोस्तों डी मार्ट पर आप कभी भी चले जाइए, आपको बढ़िया सेल्स मिलती है, बढ़िया रेट्स मिलते हैं, बढ़िया डिस्काउंट्स मिलते हैं, जबकि बाकी जगह ऐसे डिस्काउंट्स, ऐसे ऑफर्स आपको नहीं मिल पाते हैं। मेरे पास भी अक्सर कॉल्स आते हैं कि मुझे डी मार्ट की फ्रेंचाइजी चाहिए, आप मुझे डी मार्ट की फ्रेंचाइजी business के बारे में बताएं। तो दोस्तों मैं उनको डायरेक्टली यही कहता हूं कि डी मार्ट किसी के थ्रू भी फ्रेंचाइजी देता नहीं है। आप डायरेक्टली उनकी वेबसाइट पर जाकर ही उनसे संपर्क कर सकते हैं, डायरेक्टली आप कंपनी के ऑफिशियल्स लोगों से ही बात कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं कुछ भी बताने से पहले आपको ये बताना चाहूंगा कि डी मार्ट डायरेक्टली अपनी फ्रेंचाइजी नहीं देता, लेकिन उसके साथ जुड़कर आप Business कर सकते हैं। कैसे Business कर सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ क्या business Opportunity है ये भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों डी मार्ट की जो शुरुआत हुई थी सन 2002 में हुई थी। पहले 10 साल उन्होंने अपने Business को अच्छे से समझा, जाना कि इस Business में कितना पोटेंशियल है, कितना दम है। पहले 10 सालों में इनके केवल 25 स्टोर स्टार्ट हुए, लेकिन अगले 10 सालों में ये स्टोर 25 से बढ़कर 200 तक पहुंच गए। तो इन्होंने वहां से तेजी पकड़ी, एक्सेलेरेटर दबाया और बहुत तेजी से आगे बढ़ने लगे। और दोस्तों आज 70 से ज्यादा शहरों में 200 स्टोर्स इनके ऑलरेडी ऑपरेशनल हैं और कोई भी स्टोर इनका छोटा स्टोर नहीं है, सारे स्टोर फुल फ्लेज बड़े स्टोर्स हैं। दोस्तों डी मार्ट एक ऐसा Business कॉन्सेप्ट है जहां पर आप डायरेक्टली जाएंगे, आपको ग्रोसरी का, हाउस होल्ड सामान, पर्सनल केयर का सारा सामान मिलेगा, वो भी आपको एमआरपी से कम में मिलेगा। तो अब दोस्तों इन्होंने जैसे जैसे ऑनलाइन बढ़ता चला गया, जैसे अभी पिछले कुछ सालों में कोविड का प्रॉब्लम आई, तब इन्होंने ऑनलाइन भी अपना Business शुरू कर दिया डी मार्ट रेडी के नाम से। और इनका जो Business कॉन्सेप्ट है, सिर्फ आप डायरेक्टली इनके स्टोर से नहीं बल्कि इन्होंने पिकअप पॉइंट बना दिए। हो सकता है कि आप जहां रहते हैं वहां से डी मार्ट का स्टोर 20 किलोमीटर दूर हो और आप 20 किलोमीटर नहीं जाना चाहें, तो इन्होंने पिकअप पॉइंट्स बना दिए। और आपके घर के हो सकता है कि 2 किलोमीटर दूर ही पिकअप पॉइंट हो, आप ऑर्डर करेंगे, पिकअप पॉइंट पर आपका ऑर्डर आ जाएगा और आप पिकअप पॉइंट से अपना ऑर्डर पिकअप कर लेंगे। तो इन्होंने इस तरीके से हर एक ग्राहक को सहूलियत देने की सोची और इस तरीके से इन्होंने अपना कंज्यूमर बेस बढ़ाया।
दोस्तों डी मार्ट इंडिया में एक जाना माना नाम है, लोग डी मार्ट के साथ जुड़ना चाहते हैं, डी मार्ट के साथ Business करना चाहते हैं। कैसे आप Business कर सकते हैं, किस तरीके से आप डी मार्ट के साथ एसोसिएट हो सकते हैं? दोस्तों यहां पर मैं आपको बताऊं डी मार्ट के बारे में, इससे पहले दोस्तों मेरे पास बहुत सारे कॉल्स आते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया डी मार्ट की फ्रेंचाइजी के बारे में। दोस्तों जब मैं उनसे कहता हूं कि आप अपना ही स्टोर क्यों नहीं स्टार्ट कर लेते, क्यों आप डी मार्ट का ही फ्रेंचाइजी लेना चाहते हो, तो सामने से जवाब आता है कि हम इतना बड़ा स्टोर कैसे ओपन करेंगे, इतनी टेक्नोलॉजी कैसे मैनेज करेंगे, किस तरीके से वो डिस्काउंट दे पाएंगे जो डिस्काउंट एंड ऑफर डी मार्ट पर मिल रहा है। तो दोस्तों यहां पर जो डिस्काउंट और ऑफर मिलता है इसमें बहुत सारे कैलकुलेशंस होती हैं। जैसे कि अगर आप अपना मॉडर्न स्टोर स्टार्ट करते हो, अब दोस्तों यहां पर आप जितने भी रैक्स लगाते हो, जब आप कंपनी से टाई अप करते हो तो कंपनी आपको हर एक रैक के बदले डिस्प्ले चार्जेस देती है। अगर आप एफएमसीजी बैकग्राउंड से हैं तो आपको पता होगा कि जितनी भी ब्रांडेड कंपनी है अपना स्टॉक आगे दिखाने के लिए आपको डिस्प्ले चार्जेस देती है। तो ये जो डिस्प्ले चार्जेस होते हैं ये आपके लिए एक एक्स्ट्रा इनकम का जरिया होता है और यही इनकम बहुत सारे बड़े-बड़े ब्रांड्स डिस्काउंट के रूप में दे देते हैं ताकि उनकी सेल बढ़ जाए। क्योंकि दोस्तों जब आप किसी बड़े स्टोर में जाते हो, डी मार्ट जैसे स्टोर में जाते हो, तब आप केवल एक प्रोडक्ट लेकर नहीं आते हो। जैसे कि सपोज करिए मैं हॉर्लिक्स की बात करता हूं, हॉर्लिक्स पर, बॉर्नविटा पर अगर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल गया तो आपने वो प्रोडक्ट तो चूज किया ही, लेकिन जब आप पूरे स्टोर विजिट करोगे तब आपके पास उसके अलावा भी बहुत सारी चीजों पर नजर जाएगी और जो भले ही आपकी लिस्ट में हो या ना हो वो आप अपने बकेट में रख लोगे। आपने देखा होगा इन स्टोर्स में एंट्री पॉइंट एक जगह होता है और एग्जिट पॉइंट दूसरी जगह पर, और एंट्री पॉइंट से लेकर एग्जिट पॉइंट के बीच में आपको पूरा स्टोर विजिट करना पड़ता है। इससे क्या होता है दोस्तों, आप टाइम स्पेंड करते हैं उस स्टोर के अंदर और टाइम स्पेंड करने की वजह से आप अपनी जरूरत का बहुत सारा सामान वहां से पिक कर लेते हो और इस तरीके से इनकी सेल्स बढ़ जाती है। तो दोस्तों आप भले ही डी मार्ट जैसा Business करने की सोच रहे हो या फिर आप अपना मॉडर्न किराना स्टोर, मॉडर्न स्टोर ओपन करने की सोच रहे हो, आपको वहां से सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। आप जब ऐसे स्टोर्स में जाएंगे तो आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा और आप अपने स्टोर में भी इसी तरीके से सक्सेस हासिल कर सकते हो। तो दोस्तों अब आपको डीमार्ट क्या अपॉर्चुनिटी दे रहा है? डीमार्ट आपको सिंपली ये अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि अगर आप कोई प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरर हो, सपोज करो कि आप नमकीन बनाते हो, बिस्किट्स बनाते हो, सर्फ बनाते हो या ऐसा कोई भी प्रोडक्ट है, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स, हजारों आइटम्स बिकती हैं डीमार्ट के अंदर, आ तो आप किसी भी प्रोडक्ट के अगर मैन्युफैक्चरर हो तो आप डायरेक्टली अपने प्रोडक्ट को लिस्ट करा सकते हो डीमार्ट पर और डीमार्ट के सारे 200 सेंटर्स पर आपका प्रोडक्ट बिकेगा। इस तरीके से आपके प्रोडक्ट की रीच बढ़ जाएगी, आपके, आपके लिए कंज्यूमर बेस ओपन हो जाएगा और आपकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो आप किस तरीके से अपने प्रोडक्ट को लिस्ट कराकर अपनी सेल्स बढ़ा सकते हो और अपने Business को इंक्रीज कर सकते हो। अब जरूरी नहीं है कि आप मैन्युफैक्चरर ही हो, हो सकता है कि दोस्तों आप इंपोर्टर हो, हो सकता है कि आप बड़े ट्रेडर हो, आप एज एन ट्रेडर भी आप यहां पर एसोसिएट हो सकते हो, आप एज एन मैन्युफैक्चरर भी एसोसिएट हो सकते हो और आप एज एन इंपोर्टर भी यहां पर एसोसिएट हो सकते हो। तो आप डायरेक्टली इनके साथ जुड़कर पैसा कमा सकते हो। अब ये तरीका क्या है, पूरा प्रोसेस मैं आपको आगे आने वाले Video में बताऊंगा।
ये आप पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा तो आप जान जाएंगे कि अगर आप कोई प्रोडक्ट में डील करते हैं तो किस तरीके से अपने प्रोडक्ट को डायरेक्टली डीमार्ट के साथ एसोसिएट करा सकते हैं। अब दोस्तों ये तो रहा पहला तरीका कि आप किस तरीके से डीमार्ट से इनकम कर सकते हो। दूसरा तरीका क्या है दोस्तों? दोस्तों अगर आप कोई लैंडलॉर्ड हैं, आपके पास कोई बड़ी ज़मीन है, दस हज़ार स्क्वायर फीट, बीस हज़ार स्क्वायर फीट, जो कि शहर के बीचों बीच है, अच्छी प्राइम लोकेशन के ऊपर है, तो आप अपनी ज़मीन को डायरेक्टली लीज पर दे सकते हो डीमार्ट को। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, आप अपनी ज़मीन को लीज पर दे सकते हो डीमार्ट को। डीमार्ट को अगर आपकी लोकेशन पसंद आई, अगर उन्होंने आपकी जगह पर अपना स्टोर खोलने की सोची, तो आपको एक बहुत अच्छी इनकम वहां से मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों ये सोल डिस्क्रिप्शन डीमार्ट का रहेगा कि उसने वो ज़मीन लेनी है या नहीं लेनी है, क्योंकि दोस्तों एक्सपेंशन अभी उन्होंने करना है कि नहीं करना है ये डीमार्ट का अपना खुद का डिसीजन होगा, और एक्सपेंशन करना भी है तो आपके उस शहर में अभी करना है या नहीं करना है। लेकिन दोस्तों फिर भी आप आसानी से, अगर आप कोई ज़मीन के मालिक हैं तो आप ऑनलाइन जाकर आप डायरेक्टली अपनी ज़मीन की पूरी इंक्वायरी, आप आप अपनी ज़मीन की पूरी डिटेल्स डीमार्ट तक भेज सकते हो और डीमार्ट फिर उसे शॉर्टलिस्ट कर लेगा। और अगर डीमार्ट ने शॉर्टलिस्ट कर लिया तो आप उनके साथ एसोसिएट होकर अच्छा पैसा कमा पाओगे। यहाँ पर मैं आपको यह भी बताना चाहूँगा कि डीमार्ट डायरेक्टली फ्रेंचाइजी नहीं देता है। डीमार्ट के जितने भी स्टोर्स हैं सारे उनके अपने स्टोर्स हैं, तो आप कभी भी डीमार्ट की फ्रेंचाइजी लेने के लिए फ़ोन ना करें। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप खासकर हमें फ़ोन ना करें, क्योंकि डीमार्ट का हमारा किसी भी तरीके से रिलेशन नहीं है। ये वीडियो सिर्फ आपकी एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया गया है ताकि मैं आपको जानकारी दे सकूं कि अगर आपके प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरर, इंपोर्टर या बड़े ट्रेडर हो तो आप किस तरीके से इनके साथ जुड़कर पैसा कमा सकते हो। अगर आप कोई ज़मीन के मालिक हो, अच्छी लोकेशन पर आपकी ज़मीन है और आप उसको डीमार्ट के साथ एसोसिएट करना चाहते हो तो किस तरीके से आप कर सकते हो, ये इंफॉर्मेशन देने के लिए पूरा वीडियो बनाया गया है। डीमार्ट अपनी फ्रेंचाइजी नहीं देता है, ये मैं आपको फिर से कहता हूं। प्लीज इस चीज के लिए आप Franchise Batao को कॉल ना करें। तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि कैसे आप यहां पर अपने प्रोडक्ट को एसोसिएट कर सकते हो, क्या Business Opportunity है, क्या किस तरीके से आप अपने लैंड को एसोसिएट कर सकते हो, ये क्या Business Opportunity है। तो डीमार्ट की Business Opportunity को पूरा जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा, क्योंकि बहुत टेक्निकल पॉइंट्स हैं। अगर आपने कुछ भी स्किप किया तो हो सकता है कि आप सही से फॉर्म फिलअप ना कर पाओ और आपका जो Business Opportunity वो आपसे मिस हो जाए। तो देखते रहिए Franchise Batao, ऐसे ही business ideas मैं आगे भी आपके लिए लेकर आऊंगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें।
सो दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आप किस तरीके से एसोसिएट हो सकते हैं डीमार्ट के साथ, कैसे आप पार्टनर कर सकते हैं। लेकिन बताने से पहले, जैसे कि इनकी वेबसाइट पर बताया जा रहा है कि डीमार्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दो ही हैं, D mart India dot com और डी मार्ट डॉट इन। बहुत सारी इसी तरीके की वेबसाइट बनाकर आपको फ्रेंचाइजी अपॉर्चुनिटी या Business opportunities बताई जाती होंगी। तो ऐसी किसी भी वेबसाइट पर भरोसा ना करें, सिर्फ और सिर्फ D mart India dot com या फिर डी मार्ट डॉट इन, इसी वेबसाइट पर जो भी इंफॉर्मेशन हो उसी पर भरोसा करें। अभी मैं आपको जो लेकर आया हूँ D mart India com जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं से मैं सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। सो, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आपको प्रोडक्ट क्या क्या मिलते हैं। Grocery and staples, daily essential, daily frozen, D Mart brands के बहुत सारे अलग अलग प्रोडक्ट मिलेंगे, क्रॉकरीज मिलेंगी, होम होम अप्लायंसेस मिलेंगे, bed and bath, home and personal care, footwear, luggage, toys and games, plastic के सामान आपको बहुत सारे मिलेंगे, fruit and vegetables, men's apparel, women apparel, kids apparel और बहुत सारे इसी तरह की चीज़ें डे बाय डे ऐड हो रही हैं। अब यहाँ पर आप एसोसिएट कैसे हो सकते हैं? अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में डील करते हैं, किसी भी कैटेगरी के मैन्युफैक्चरर या फिर बड़े ट्रेडर हैं, तो आप इनके साथ एसोसिएट हो सकते हैं एज ए न्यू वेंडर। आप न्यू सप्लायर या वेंडर के रूप में आज जुड़ सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर लिंक दिया हुआ है इनकी वेबसाइट के होम पेज पर, dmartindia.com इस वेबसाइट पर। दूसरा जो तरीका है वो अगर आप लैंडलॉर्ड हैं, आप अपनी प्रॉपर्टी सेल करना चाहते हैं या रेंट पे देना चाहते हैं, तो रजिस्टर एज ए लैंडलॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दोनों रजिस्ट्रेशन आपको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले अगर आप न्यू वेंडर हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे और कैटेगरी चूज करेंगे, कौन सी कैटेगरी में आप जाना चाह रहे हैं। हो सकता है कि आप किड्स के गारमेंट बनाते हो, मतलब बहुत सारी कैटेगरीज हैं, सारी कैटेगरीज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। एक एक करके आप नीचे जाते जाएंगे और आपको कैटेगरीज मिलती चली जाएंगी। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ, सपोज करिए कि आप बच्चों के कपड़े बनाते हैं, तो आपने ये कैटेगरी चूज की, इसमें सब कैटेगरीज भी हैं, आप एक सब कैटेगरी चूज कर लीजिएगा जिसका भी आपका मैन्युफैक्चरिंग हो या ट्रेडिंग हो। अब यहाँ पर आपने प्रोसीड किया, जब आप प्रोसीड करेंगे तो सबसे पहले आपको एक टाइम दिया जाएगा अपॉइंटमेंट के लिए, तो आप टाइम ले लेंगे। यहाँ पर टाइम भी आपने कंफर्म कर लिया। इसके बाद आपने सिंपली अपना नाम, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है, जो भी मोबाइल नंबर आपका हो। अपनी कंपनी के बारे में बताना है कि आपकी कंपनी कब बनी थी, क्या था, आप यहाँ पर क्या हैं, ऑनर हैं, डायरेक्टर हैं। इसके अलावा आपकी कंपनी का स्टेटस क्या है, मैन्युफैक्चरर है, डिस्ट्रीब्यूटर है, ट्रेडर है, प्रोप्राइटरशिप कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, सब चीज़ें आप बताएंगी। यहाँ पर आप बताने के बाद अपना जीएसटी नंबर यहाँ पर डालेंगे। जीएसटी नंबर डालने के बाद अपना एड्रेस प्रॉपर लगाएंगे, कितना टर्नओवर है इस कंपनी का, पर एनम क्या टर्नओवर करती है, अभी कौन से तीन बड़े रिटेलर हैं जिनके साथ आपका टर्नओवर होता है, कितने लोग काम करते हैं आपकी टर्म टीम में, आपका लोकेशन कहाँ पर है, प्लांट कहाँ पर है और पर डे की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी क्या है, ये सब चीज़ें डालेंगे। और साथ ही साथ टेक्स्ट रिमाइंडर के लिए कौन सा फ़ोन देना चाहते हैं, ये सब चीज़ें करने के बाद आप शेड्यूल इवेंट पर क्लिक कर देंगे तो कंपनी के साथ आपका एक अपॉइंटमेंट फिक्स हो जाएगा। थर्टी मिनट्स का ऑनलाइन आपसे बातचीत करेंगे और उसके बाद अगर उन्हें समझ में आता है आपका प्रोडक्ट, आपके रेट्स, आपके कोटेशंस, तो आपकी डायरेक्ट एसोसिएशन हो जाएगी डी मार्ट के साथ। दोस्तों ये सिर्फ एक तरीका है कि आप एसोसिएट हो सकते हैं और कंपनी का बहुत बढ़िया शेड्यूल है, बहुत बढ़िया प्लानिंग है। आप देख रहे हैं कि मैंने आपको सब कुछ करके दिखाया है। दोबारा से मैं आपको बता देता हूं, आपको dmartindia डॉट कॉम की वेबसाइट के होम पेज पर जाना है। होम पेज पर जाने के बाद सबसे पहला तरीका तो है कि होम पेज पर क्विक लिंक दिया गया है, जहां पर आप वेंडर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। दूसरा ऑप्शन है पार्टनर विद अस का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर से भी आप डायरेक्टली अपनी सारी इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं, जैसे कि सप्लायर का कॉन्टैक्ट है तो सारी वही चीज़ें आपको यहाँ पर डालनी है। सब सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रॉपर डालने के बाद आप सबमिट कर देंगे तो आपका फॉर्म सबमिट होकर सारी डिटेल्स डी मार्ट कंपनी के पास चली जाएगी और फिर अपने टाइम के हिसाब से वो आपको कॉल कर लेंगे। ठीक इसी तरीके से अगर आप लैंडलॉर्ड हैं तो आप, आप अपनी ज़मीन या फिर जो भी आपकी प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी को यहाँ पर लिस्ट करा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना नाम देना होगा, लास्ट नेम देना होगा, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, कौन से स्टेट से हैं आप, कौन से सिटी से हैं, लोकेशन क्या है, आपकी जो प्रॉपर्टी है उसका लैंडमार्क क्या है, प्रॉपर एड्रेस क्या है, पिन कोड क्या है, ये आपको डालना है। साथ ही साथ दोस्तों आप डेवलपर हैं, कंसल्टेंट हैं या इंडिविजुअल हैं, मतलब आपकी अपनी प्रॉपर्टी है, किसी और की प्रॉपर्टी है, आप किसी और की प्रॉपर्टी के लिए डील कर रहे हैं। आपका layout address, location, plot size कम से कम 20,000 स्क्वायर फीट का साइज चाहिए, उससे छोटा है तो यहाँ पर आप अप्लाई ना करें। फ्रंट कितना होगा, फ्रंट भी इनको अच्छा चाहिएगा। Length, width, carpet area, floor carpet area, commercial per square feet, मतलब कि क्या आप चार्ज करने वाले हैं, क्या आपका सोच है, वो आप यहाँ पर डालेंगे। रोड कितनी दूर है वहाँ से, रोड कितना चौड़ा है, सर्विस रोड है कि नहीं है, प्रॉपर्टी रेसिडेंशियल है या कमर्शियल है, क्या टाइमिंग्स हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देने के बाद 3 फोटो चाहिए प्रॉपर्टी की, वो यहाँ पर आपको अपलोड करनी है और फिर उसके बाद आप अपना इंफॉर्मेशन यहाँ पर सबमिट कर दीजिएगा। बड़ा सिंपल सा इन्होंने बनाया है, कोई ऐसा नहीं है कि आपको, अगर आप एक लेमैन भी हैं, अगर आपको टेक्निकल नॉलेज नहीं भी है, तब भी आप आसानी से यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो आप अगर एक सप्लायर हैं, कोई प्रोडक्ट में डील करते हैं, प्रोडक्ट कैटेगरीज बहुत सारी हैं, आप देखिए कितनी सारी कैटेगरी है, bath, bed, branded grocery, bulk grocery, crockery, electric, fabric, FMCG foods, FMCG non food, footwear, fresh food, fresh vegetable, handkerchiefs, home appliances, ऐसे नीचे चली चलती चली जाएगी, 200 से ज़्यादा कैटेगरीज हैं। तो आप अगर कोई भी कैटेगरी के मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर हैं तो आप डायरेक्टली कंपनी से टाई अप कर सकते हैं और एक बार ऐसी कंपनी के साथ आपका टाई अप हो गया तो आपकी लाइफ सेट हो जाती है दोस्तों। तो आप इसी तरीके से डी मार्ट के साथ जुड़कर अपना बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये कंपनी बहुत ही ग्रोइंग कंपनी है, डे बाय डे आगे बढ़ रही है, डे बाय डे लोगों को डे बाय डे लोगों के अंदर अपना विश्वास जगा रही है। तो आप भी डी मार्ट के साथ जुड़कर अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया डी मार्ट के बारे में। ऐसी और कौन सी कंपनी की जानकारी चाहते हैं आप मुझे बताएं, मैं इसी चैनल पर आपके लिए लेकर आऊँगा। देखते रहिए Franchise Batao. अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ लाइक्स और कमेंट जरूर करिए। जय हिंद, जय भारत।